Hello friends, welcome in my YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि किस तरह से आप अपने होल्डिंग शेयरों को CDSL की वेबसाइट पर जाके चेक कर सकते हो। हम जो भी शेयर खरीदते हैं, किसी न किसी ऐप के द्वारा हम शेयर खरीदते हैं। तो कभी-कभी क्या होता है कि जिस ब्रोकर के द्वारा हम अपना डीमैट अकाउंट ओपन करवाता है वो ब्रोकर शेयरों में हेराफेरी भी कर सकते हैं। इसलिए अगर हम जो है CDSL की वेबसाइट पे जाके जो हमारे को शेयर हमारे डीमैट अकाउंट में शो करेंगे वही हमारे शेयर जो है माने जाएंगे। तो दोस्तों, अगर आपने भी शेयर होल्ड कर रखे हैं तो एक बार CDSL की वेबसाइट पर जाके अपने शेयरों को चेक करके और जो आपकी ऐप है उसके साथ ज़रूर जो है आप उसमें मिलान कर लें कि ऐप में कितने शेयर की क्वांटिटी दिखा रहा है और CDSL में जो है शेयरों की क्वांटिटी क्या दिखा रखा है। तो दोस्तों, बने रहिए आपके अपने YouTube channel Tech Yadav के साथ। वह सीखते हैं कि CDSL की वेबसाइट पे जाके हम शेयरों को किस तरह से चेक कर सकते हैं। दोस्तों, CDSL की वेबसाइट पर आपको होल्डिंग शेयरों की क्वांटिटी चेक करने के लिए आप जो भी ब्राउज़र यूज करते हो उसमें आपको CDSL type करना है और इस तरह से एक CDSL की वेबसाइट का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। उसमें जो फर्स्ट लिंक दिया हुआ है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है और उसके बाद में जो सेकंड पेज ओपन होगा उसमें जो लॉगिन का ऑप्शन दिया हुआ है, लॉगिन वाले ऑप्शन पर हमारे को क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे एक नेक्स्ट पेज इस तरह से ओपन हो जाएगा जिसमें जो एरो मार्क दिखाया हुआ है सबसे फर्स्ट में उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करके और प्रोसेस को आगे बढ़ाएंगे तो प्रोसेस को जैसे ही आगे बढ़ेगा तो इस तरह से आपके सामने जो है यूजर नेम और पासवर्ड, अगर आपने जो है पहले से इसमें रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो आप यूजर नेम और पासवर्ड जो है इसमें डाल के और इसमें जो है वेबसाइट में इंटर हो सकते हो। अगर आपने रजिस्ट्रेशन कंप्लीट नहीं कर रखा है तो सबसे पहले आपको CDSL की वेबसाइट में जाके अपने आप का रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को कंप्लीट करना होगा। उसके बाद ही हम अपने शेयरों की क्वांटिटी को जो है होल्डिंग शेयरों की जो क्वांटिटी है उसको देख सकेंगे। तो मैंने इसमें रजिस्ट्रेशन अपना कंप्लीट कर रखा है तो मैंने अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल दिया है। तो आप जैसे ही अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के सबमिट करोगे तो आपके सामने इस तरह का जो है नेक्स्ट पेज खुल के शो हो जाएगा। उसमें आपकी BOID, registration, category, DP नाम और ये सब आपको शो कर देगा। अभी शेयरों की क्वांटिटी को देखने के लिए जो है अकाउंट डिटेल, जहां पर मैंने एरो मार्क कर रखा है, जो अकाउंट डिटेल फर्स्ट में जो ऑप्शन है उसके ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही मेरे जो है Demat account में कितने शेयर होल्ड है वो मेरे को क्वांटिटी इसमें आसानी से मैं देख सकूंगा। तो दोस्तों अगर आपने भी शेयर बाई करके रखे हैं और आप भी अगर अपनी जो है ब्रोकर ऐप के साथ में मिलान करना चाहते हो तो आप ज़रूर इसमें रजिस्ट्रेशन करके और जो है अपने शेयरों की जो होल्डिंग शेयर है क्वांटिटी ज़रूर चेक कर लें, क्योंकि कभी कभी हेरा फेरी से जो है ब्रोकर शेयरों से इधर से उधर कर सकता है। तो आप अपने जो होल्ड शेयर है उनकी क्वांटिटी को ज़रूर चेक करें। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करें। वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्यूरी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मेरे YouTube channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें और मेरा YouTube channel देखने के लिए सभी का एक बार बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.